इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Vantinel 500 Injection एक एंटीबायोटिक है जिसका इस्तेमाल अस्पताल में भर्ती मरीजों में बैक्टीरिया के गंभीर संक्रमण के इलाज में किया जाता है। यह श्वसन पथ यानी कि जैसे निमोनिया, मूत्र पथ, त्वचा और कोमल ऊतकों, हड्डियों और जोड़ों, हृदय, रक्त और अन्य के संक्रमण के खिलाफ प्रभावी है। Vantinel 500 Injection का इस्तेमाल सर्जिकल प्रक्रियाओं के दौर से गुजर रहे कुछ उच्च जोखिम वाले रोगियों में संक्रमण की रोकथाम के लिए भी किया जाता है। यह बैक्टीरिया के विकास को रोककर काम करता है और वयस्कों के साथ साथ बच्चों के इलाज के लिए भी उपयोगी है। यह एक संकीर्ण स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है जो केवल ग्राम पॉजिटिव प्रकार के बैक्टीरिया को कवर करता है। यह दवा एक स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर की देखरेख में एक नस में एक ड्रिप यानी कि जलसेक द्वारा धीरे धीरे प्रशासित की जाती है। तेजी से जलसेक निम्न रक्तचाप, घरघराहट, सांस की तकलीफ या खुजली जैसी प्रतिक्रियाओं को जन्म दे सकता है। अतिरिक्त प्रकार के जीवाणुओं के उपचार के लिए इसे अन्य एंटीबायोटिक दवाओं के साथ भी जोड़ा जा सकता है। कुछ लोग स्थानीय इंजेक्शन साइट प्रतिक्रियाओं जैसे दर्द, सूजन और लाली विकसित कर सकते हैं। हालांकि ये आमतौर पर मामूली और अस्थायी होते हैं। घरघराहट, गुर्दे यानी कि गुर्दे की चोट, सांस की तकलीफ, निस्तब्धता यानी कि चेहरे, कान, गर्दन और धड़ में गर्मी की भावना और रक्तचाप में कमी जैसे अन्य दुष्प्रभाव कभी-कभी देखे जा सकते हैं। अपने चिकित्सक को सूचित करें यदि आपके पास अतीत में इस दवा के लिए एलर्जी की प्रतिक्रिया का इतिहास है। जब आप यह दवा ले रहे हों तो आपका डॉक्टर नियमित रूप से आपके गुर्दा समारोह और आपकी सुनवाई की निगरानी कर सकता है। कुछ लोगों को उनके रक्त में इस दवा के स्तर की जांच के लिए रक्त परीक्षण की सलाह दी जा सकती है। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान कराती हैं तो इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक से परामर्श करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।